कैसे हो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। आज आप पढ़ेंगे class seventh mathematics exercise 2.3 question number two, यानी प्रश्नावली 2.3 का प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर एक मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूं, अगर आपने वह सवाल नहीं देखा है तो लिंक मैं इस वीडियो क्लास में दे दूंगा, आप उस सवाल को भी देख सकते हो। चैप्टर है ये Fractions and Decimals, यानी भिन्न एवं दशमलव। तो चलिए प्रश्न नंबर दो को सॉल्व करते हैं। प्रश्न नंबर दो है गुणा कीजिए और न्यूनतम रूप में लिखिए यदि संभव है। यहाँ हमें ये सात सवाल दिए, इनको आपस में गुणा करना है और अगर संभव हो तो उसे न्यूनतम रूप में भी लिखना है, यानी अगर वो कट रहे हैं, ऊपर की और नीचे की संख्या किसी भी संख्या से कट रही है तो उन्हें आपस में काट लेना है। ठीक है, देखो न्यूनतम रूप समझो, जैसे कि दो बटे सात गुणा तीन बटे चार, ठीक है, इसको हमें गुणा भी करना है और न्यूनतम रूप में भी लिखना है। तो न्यूनतम रूप में लिखने का मतलब क्या है कि हमें अंशों से हर को काटना है या फिर हरों से अंशों को काटना है। ठीक है, तो यहां देखिए दो के पहाड़े से दो एक कम दो एक बार में कटता है और दो के ही पहाड़े से चार दो बार में कट जाता है। तो यहां पर दो और चार आपस में कैंसिल हो गए, कैंसिल कर दिए हमने। अब हमारा बच्चा तीन और सात, तो ये आपस में कैंसिल नहीं होते हैं। अब हमें क्या करना है, एक गुणा तीन करना है, तो तीन एक कम तीन और बटे में सात गुणा दो, सात दूनी चौदह। तो ये जो हमें गुणनफल प्राप्त हुआ है ये क्या है, दो बट्टा सात गुणा तीन बट्टा चार का क्या है, न्यूनतम रूप है। कैसे है न्यूनतम रूप, देखो अगर हम इसे डायरेक्ट गुणा कर दें तो दो तिया छः और सात चौक अट्ठाईस, तो हमें मिलेगा छः बट्टे अट्ठाईस। अब छः बट्टे अट्ठाईस में एक चीज कॉमन है कि छः दो से तीन बार में कैंसिल हो जाता है और दो से ही अट्ठाईस चौदह बार में कैंसिल हो जाता है। तो हमें फाइनली उत्तर क्या मिलेगा, तीन बट्टे चौदह। तो ये तीन बट्टे चौदह क्या है, छः बट्टे अट्ठाईस का न्यूनतम रूप है। ठीक है, तो न्यूनतम रूप के लिए या तो आप उनको गुणा कर लीजिए बाद में काटिए, या फिर गुणा करते समय अगर कट रहे हैं ऊपर नीचे तो उन्हें काट लीजिए। ठीक है, गुणा करते समय अगर आप काटेंगे तो सवाल आसानी से हो जाएगा। यही हमारा न्यूनतम रूप होता है। और अगर नहीं कट रहे हैं तो उन्हें गुणा कर दीजिए बस। ठीक है, समझ में आ गया। चलो अब हम सवाल को सॉल्व करते हैं फटाफट, बस यही आपको समझना था और बाकी आप गुणा तो जानते ही हैं, गुणा हम कैसे करते हैं। तो पहला सवाल हमें स्टूडेंट्स क्या दिया है, दो बट्टा तीन गुणा दो सही दो बट्टा तीन, यानी दो बट्टा तीन और दो सही दो बट्टा तीन की हमें आपस में गुणा करनी है। तो इसको गुणा करने के लिए सबसे पहले तो हमें दो बट्टा दो सही दो बट्टा तीन को सरल करना है। और इसे सरल कैसे करते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया था, तीन की और दो की हम गुणा करेंगे, यानी नीचे वाली संख्या की और सही वाली संख्या की गुणा करेंगे, और ऊपर जो लिखा है उसको हम प्लस कर देते हैं।
दो तिया तीन दूनी छह, छह प्लस दो आठ, और बटे में क्या रहेगा तीन, तो बटे में तीन, ठीक है। और यहां गुणा लगाइए और जो दो बटा तीन है इसको लिख लीजिए। यानी हम क्या करेंगे, सबसे पहले अगर हमें कोई मिश्रित भिन्न दे रखी है तो उसे सरल करना, उसके बाद ही हमें उसको किसी संख्या से गुणा करना है, ठीक है। तो हमने दो बट्टा तीन ऐसे उतार लिया, गुणा का चिन्ह लगा लिया, इसको सरल करके लिख लिया आठ बट्टा तीन। कैसे लिखा है, तीन दूनी छः, छः प्लस दो आठ, और बट्टे में तीन है तो बट्टे में तीन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये देखना है क्या ऊपर नीचे किसी भी संख्या से अंश या हर कट रहे हैं। अगर कट रहे हैं तो काट देंगे, नहीं कट रहे हैं तो नहीं काटेंगे। तो यहां पर तो ऐसा नहीं हो रहा है, नीचे हर हमारे दोनों के तीन हैं और अंश हमारे दो और आठ, तो ऐसा कोई सा ऐसी कोई सी भी संख्या नहीं है जिसके पहाड़े में तीन भी आता हो और दो भी आता हो, या फिर तीन भी आता हो और आठ भी आता हो। ऐसा कोई पहाड़ा है, ऐसी कोई संख्या है जिसमें तीन और दो और आठ एक साथ आते हो? नहीं है ना। तो इसका मतलब है कि ऊपर नीचे ये आपस में नहीं कट रही हैं। तो अब इन्हें डायरेक्ट गुणा करेंगे। आप ऐसा ना करें कि ऊपर ऊपर काट दें, दो एक कम दो, दो चौक आठ और तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, ऐसा नहीं करेंगे। नीचे नीचे ऊपर ऊपर नहीं काटते हैं, बल्कि ऊपर नीचे काटते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम गुणा कर लेते हैं, दो गुणा आठ, आठ दूनी सोलह बटे में तीन गुणा तीन, तीन तीन नौ, यानी ऊपर ऊपर ही गुणा करते हैं, नीचे नीचे ही गुणा करते हैं, ठीक है। ये उत्तर हो गया। दूसरा सवाल है दो बटा सात गुणा सात बटा नौ, यहां देखिए कट रहा है सात एक कम सात और सात एक कम सात, और बाकी कुछ नहीं कट रहा है। अब हमें इन्हें गुणा कर लेना है, ऊपर करना है दो गुणा एक सात तो कट गया तो एक आ गया यहाँ पर, दो गुणा एक दो एक कम दो, और बटे में यहाँ पर भी सात कट गया, यहाँ एक आ गया, एक गुणा नौ, नौ एक कम नौ, ये हो गया उत्तर, ठीक है। यही हमारा न्यूनतम रूप है, जो हमने यहाँ काटा पीटी करी है ना, वही क्या है, न्यूनतम रूप है। अगर हम इसको डायरेक्ट करते तो क्या होता, दो गुणा सात चौदह और बटे में सात गुणा नौ तिरसठ, ठीक है। अब देखिए यहां पर चौदह और तिरसठ सात के पहाड़े से कट जाती हैं, तो हमें फिर काटना पड़ता, दो सत्ते चौदह, सॉरी सात से है ना, सात से, सात दूनी चौदह और सात नेम तिरसठ, तो हमें फिर दो बटा नौ प्राप्त होता, और यही क्या हो जाता, चौदह बटे तिरसठ का न्यूनतम रूप। तो हमने यहां पहले ही काटा पीटी कर ली, फिर जो हमें उत्तर मिला वो किसमें मिला, न्यूनतम रूप में ही मिला, ठीक है, ओके। अगला सवाल है तीन बटा आठ गुणा छह बटा चार, तो यहां पर भी देखिए संख्याएं कट रही हैं ऊपर नीचे, कैसे कट रही हैं देखिए, दो के पहाड़े में छह आता है, बिल्कुल आता है, कितनी बार में, तीन बार में, दो तीन छह, और दो के ही पहाड़े में चार भी आता है, कितनी बार में, दो बार में, दो दूनी चार। तो हमने क्या किया, ऊपर नीचे दो से काट दिया, दो तिया छह, दो दूनी चार, यानी जितने से हम ऊपर काटेंगे उतने से ही हमें नीचे काटना होगा, ठीक है ना, या फिर जितने से नीचे काटेंगे उतने से हमें ऊपर काटना होगा, ओके। अब कोई सी भी संख्या एक दूसरे से विभाजित नहीं हो रही है ऊपर नीचे, तो इसे हम गुणा कर लेंगे, तीन गुणा तीन नौ और आठ दूनी सोलह, आठ गुणा दो, आठ दूनी सोलह, ठीक है, ये हो गया हमारा उत्तर।
चौथा सवाल है नौ बटे पाँच गुणा तीन बटे पाँच, तो यहाँ पर कोई भी संख्या एक दूसरे से नहीं कट रही, तो हमें क्या करना, ऊपर ऊपर गुणा कर लेनी, नौ तिया सत्ताईस और बटे में पाँच गुणा पाँच पच्चीस। आप ऐसा ना करें कि पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच कर दें, ये नीचे नीचे ही कट जाएंगे, नीचे और ऊपर काटना है, नीचे नीचे या ऊपर ऊपर नहीं काटना है, ठीक है। ये हो गया हमारा उत्तर। दूसरा है यानी पांचवा है एक बटा तीन गुणा पंद्रह बटा आठ, तो देखिए यहाँ कट रही है तीन एक कम तीन और तीन पंजे पंद्रह, कट रही नहीं, तीन से नीचे भी कटी और तीन से ऊपर भी कट गई, काट दिया हमने। अब हमारी कोई सी संख्या नहीं कट रही है, तो अब हमें इसे क्या करना है, गुणा कर लेना है, एक गुणा पाँच, पाँच एक कम पाँच और एक गुणा आठ, आठ एक कम आठ, उत्तर हो गया। अगला सवाल हमें दिया है ग्यारह बटे दो गुणा तीन बटे दस, यहाँ पर भी ऊपर नीचे नहीं कट रही, तो क्या करना है, ग्यारह गुणा तीन, ग्यारह तीन तैंतीस और दो ढाई बीस, ठीक है, उत्तर। आखिरी सवाल हमें दिया चार बटा पाँच गुणा बारह बटे सात, क्या यहाँ पर आपस में ऊपर नीचे कट रहा है? नहीं कट रहा है। देखिए पाँच सात चार बारह, कोई भी संख्या ऐसी नहीं है जिसमें ये एक साथ आते हों, तो हमें ऊपर ऊपर गुणा कर लेनी है, बारह चौक अड़तालीस, यानी चार गुणा बारह अड़तालीस और पाँच गुणा सात पैंतीस, ये हो गया उत्तर, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं आपको सवाल समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले सवाल यानी क्वेश्चन नंबर थ्री में, तब तक के लिए धन्यवाद।